नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ नील चौधरी। देश में टमाटर के भाव जो हैं वो आसमान छू रही हैं। अब ऐसे में आप टमाटर जो आम जनता है वो कैसे खाए, इसको लेकर के एक नया तर्क निकाला गया है। टमाटर को कितने दिन तक कोल्ड स्टोरेज करके रख सकते हैं और कोल्ड स्टोरेज करके रखने के बाद वो कितने दिन तक खाने लायक बचेगा, हमारे इस वीडियो में आपको इस बात की जानकारी देते हैं कि आखिर टमाटर को कितने दिनों तक कोल्ड स्टोर करके आप रख सकते हैं और इसके कोल्ड स्टोरेज में रखने के बाद क्या टमाटर बिल्कुल वैसे ही रहेंगे जैसा आप जब मार्केट से नया टमाटर खरीद के लाते हैं, फ्रेश टमाटर खरीद के लाते हैं, तब जैसा उसका स्वाद होता है, क्या उसका स्वाद बिल्कुल वैसा ही रहेगा? हमारे इस खास वीडियो में देखिए।
देश के कई शहरों में इस समय टमाटर काफी महंगा बिक रहा है। टमाटर का भाव सौ रुपए किलो से अधिक है। वहीं कुछ दिन पहले टमाटर का भाव इतना ज्यादा कम था कि किसान इसे फेंक तक रहे थे। देश के कई हिस्सों में टमाटर की फसल बर्बाद होने के कारण आपूर्ति का संकट आ गया।
इस तरह की स्थिति से निपटने के लिए सब्जियों को कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है। तो चलिए जानते हैं कि टमाटर को कितने दिन तक कोल्ड स्टोरेज में रखा जा सकता है। टमाटर का भाव भले ही इतना ज़्यादा क्यों ना हो, लेकिन बताया जा रहा है कि इसका जो फायदा है वो किसानों को नहीं मिल रहा है, बल्कि बिचौलियों को मिल रहा है। ऐसी स्थिति ना हो, इसका उपाय यह है कि सब्जी का उत्पादन और बुवाई का प्रबंधन अच्छे से किया जाए। सरकार को गर्मी में टमाटर उगाने के लिए किसानों को प्रोत्साहित करना चाहिए। अचानक से होने वाली इस तरह की मारामारी का समाधान है कोल्ड स्टोरेज। आपने कोल्ड स्टोरेज का नाम ज्यादातर आलू के संबंध में सुना होगा, लेकिन कई तरह के सब्जियां कोल्ड स्टोरेज में रखी जा सकती हैं। ऐसे में टमाटर की बात की जाए तो पके हुए टमाटर को 13 डिग्री सेल्सियस तापमान से नीचे तापमान पर कई दिनों तक स्टोरेज करके रखा जा सकता है, लेकिन कम तापमान भी टमाटर को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसके भंडारण के लिए तरीके और अवधि अलग-अलग कारकों और तरीकों के आधार पर अलग-अलग होते हैं। तो चलिए वो जानते हैं। सही तरह से भंडारण करने पर टमाटर के एक से डेढ़ सप्ताह तक बिना कुछ खराबी या कमी के आराम से स्टोरेज करके रखा जा सकता है। सामान्य तरह से स्टोरेज करने पर टमाटर को चार से पाँच दिन तक आराम से बिना किसी नुकसान के रखा जा सकता है। टमाटर की फसल ऐसी होती है जो पेड़ से टूटने के बाद भी पकती रहती है, इसलिए टमाटर के भंडारण से बेहतर है कि उसकी प्यूरी तैयार करके कोल्ड स्टोरेज में रख ली जाए। यह अगले सीजन तक आराम से चल सकती है।